ओम शांति। आज 29 दिसंबर 2021 है और आज प्यारे बाबा ने हम बच्चों को खुश रहने का बहुत सुंदर मंत्र बतलाया है। हम केवल यही याद रखें कि मैं कौन हूँ। मैं शिव बाबा का बच्चा हूँ और मैं 21 जन्मों की बादशाही प्राप्त कर रहा हूँ। तो हमें इसी खुशी और नशे में रहना है और किसी भी बात की परवाह नहीं करनी है। आज बाबा ने हम बच्चों को वरदान दिया है, रुहाब और रहम के गुण द्वारा विश्व नव निर्माण करने वाले विश्व कल्याणकारी भव। बाबा ने हम बच्चों को टाइटल दिया है विश्व कल्याणकारी का। और अगर हम नव निर्माण में, नई दुनिया के स्थापना में अपना सहयोग देना चाहते हैं तो हमें विशेष दो गुण धारण करने होंगे। एक है रुहाब और दूसरा है रहम। जब हम देह अभिमान में होते हैं तो हमारे अंदर रौब आता है। हम रौब से बोलते हैं, अपनी पोजीशन के जो दैहिक हमको पोजीशंस मिली होती हैं उनके नशे से बोलते हैं। लेकिन जब हम आत्म अभिमानी स्थिति में होते हैं, हमें स्वयं का परिचय होता है, सत्य बाप का परिचय होता है, समय का परिचय होता है और आने वाली नई दुनिया हमारी बुद्धि में स्पष्ट होती है, तब हमारे अंदर रुहाब आता है, अर्थात ईश्वरीय अथॉरिटी आती है। हम किसी के आगे, असत्य के आगे झुकते नहीं, लेकिन निश्चय से, फलक से अपने बात को करते हैं, कहते हैं। और साथ ही साथ रहम, रहम क्योंकि हम पूर्वज आत्माएं हैं। पूर्वज जब अपने से छोटों को देखते हैं तो उनके लिए शुभ भावना, शुभ कामना ही रखते हैं, उनके लिए दुआएं ही रखते हैं मन में और सोचते हैं कि किस प्रकार इनका कल्याण हो। तो ऐसे दो गुणों को जब हम इमर्ज करते हैं तो हमारे अंदर रूहानियत स्वाभाविक रीति से आ जाती है। इसकी निशानी हम देखते हैं शक्तियों के चित्र में। तो बाबा ने कहा जो शक्तियों के चित्र हैं उनमें ये दोनों निशानियां हैं।
रुहाब और रहम। तो एक तरफ तो हाथों में शस्त्र है, लेकिन दूसरी तरफ आँखों में ममता और स्नेह है। तो इसी प्रकार हम ज्ञान के अस्त्र शस्त्र को लेकर अपनी स्थिति को मजबूत बनाएं, जिससे सामने की परिस्थिति या व्यक्ति से झुके नहीं, लेकिन साथ ही साथ उनके कल्याण का हमारे अंदर सदा संकल्प रहे। तो आज इस बात पर हम विशेष अटेंशन दें। ओम शांति।